अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। ज़रूरी नहीं है, क्योंकि Teachmint बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि Teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें Teachmint.
हेलो दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Rk4 Academy में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रतिभा पर्व का मूल्यांकन वर्कशीट जो 2021-22 का है, ठीक है। वर्कशीट 2021-22 का है, विषय मैथमेटिक्स का है और ये हिंदी मीडियम का है। देख लीजिए यहाँ पे कक्षा सातवीं हो खंड आ का लेकर आए हैं, ठीक है। खंड आ का कक्षा सातवीं का जो सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स का है, प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 का लेकर आए हैं। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे, पूरा क्वेश्चन आंसर सही सहित बताएंगे, ठीक है। और यदि चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसमें कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं सभी क्लास के सभी सब्जेक्ट के वर्कशीट यूट्यूब चैनल में डल चुके हैं, वहां जाके देख सकते हैं। जिन्हें भी जिस क्लास का जिस सब्जेक्ट का वर्कशीट चाहिए चैनल में मिल जाएगा, सभी अपलोड हो चुके हैं। तो आइए वीडियो में आगे की ओर बढ़ते हैं। कुछ निर्देश दिए गए हैं, जिन्हें में की जानकारी अनिवार्य भरे और दिए गए स्थान में उत्तर लिखें, ठीक है। यहाँ विद्यार्थी, प्रत्येक विद्यार्थी अपना अपना नाम लिखे, class 7 के जो भी स्टूडेंट हैं। उसके बाद वो यहाँ पे कक्षा सातवीं लिखें, क्योंकि कक्षा सातवीं का ही है, कक्षा सात लिखें। या अपने पिता का नाम लिखें, यहाँ साला का नाम लिखें, ठीक है। इतना इतना समझ में आ गया। चलिए आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर देखते हैं। और यहाँ से वर्कशीट पर कार्य, कार्य प्रारंभ करें यहाँ से, ठीक है। खंड आ है, तो ये जो पहला क्वेश्चन है तुम्हारी स्क्रीन पे शो हो रहा है, मैथमेटिक्स के सवाल है। निम्न का चिन्मय का रोल नंबर तीन सौ उनसत्तर है, इस नंबर का प्रसारित रूप होगा। प्रसारित रूप कौन सा होगा, मतलब देखो इसको जोड़ेंगे तीन सौ सत्तर नहीं आएगा, सीधी सीधी बात है, जोड़ने पे इतना आना चाहिए। तो सिर्फ यही है जो जिसे जोड़ने पे तीन सौ उनसत्तर आएगा, ठीक है। तो इसका आंसर सी होगा, तीन सौ उनसत्तर, ठीक है। उसी तरह क्वेश्चन नंबर दूसरा देखते हैं। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे भी एक बार और देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, चार और छः का सार्व गुणज है। चार और छः का तो मतलब चार, चार इंटू छः मतलब चार गुणी छः बराबर चौबीस, ठीक है। चार छः चौबीस, डी इसका आंसर सही होगा, डी आंसर सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरा है, तीसरा और चौथा तुम्हारी स्क्रीन पे शो हो रहा है। तीसरा है जीरो पॉइंट पैंतीस और जीरो पॉइंट बयालीस का जोड़ है, तो बनी हुई बात है जीरो पॉइंट सैंतालीस है, ठीक है। जोड़ लेना पैंतीस और बयालीस तो सात चार तीन सात सतहत्तर है, ठीक है। तो इसका तीसरे का जीरो पॉइंट सतहत्तर आएगा। जोड़ना है और कुछ नहीं करना है। फिर चौथा है निम्न में से किसका मान अचर है, मान अचर है, ठीक है। तो इसमें डी आएगा क्योंकि डी में कोई भी चर नहीं है। हाँ, चर नहीं है क्योंकि मतलब कि तीन में देख लीजिए कोई भी ए बी सी डी है, कोई भी अक्षर नहीं है। डी में देखिए कोई भी ए बी सी डी के अक्षर नहीं है, इसलिए अचर है। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पांचवा है। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, किस प्रकार की त्रिभुज है? ये चित्र दिया हुआ है, इसमें यह बताना है किस प्रकार का त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु, समद्विबाहु या फिर समकोण। तो इसका आंसर आएगा विषम, विषमबाहु त्रिभुज है, ठीक है, विषमबाहु त्रिभुज है। इससे सभी भुजाएं समान नहीं है, विषम बाहु है। क्वेश्चन नंबर छठा जो है ये रहा, इस डिब्बे में ये बताना है, इस चित्र को देख के ये बताना है कि इसमें किनारों की संख्या मतलब कितनी डंडी इस तरह की टोटल मिला के लगी हुई है। इसमें टोटल आठ डंडियां लगी हुई है। देखना, एक तो ये हुआ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। हाँ तो देख लेना इसी तरह आठ, आठ ही डंडी लगी हुई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सातवां जो है तुम्हारी स्क्रीन पे शो हो रहा है। सातवां और आठ, पहले सातवां देखते हैं, ठीक है। दिए गए चित्र में कितना भाग छायांतरिक है, मतलब कितने में छाया है, मतलब इस तरह कराए भरे हुए हैं, ठीक है। तो टोटल, पहले टोटल डिब्बे कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः हैं, टोटल डिब्बे छः हैं। उनमें से क्या है, सिर्फ दो ही डिब्बे ऐसे जो काले काले हैं, ठीक है। तो दो ऊपर छः, दो कम दो, दो तीन छः, एक बटे तीन आंसर आएगा इसका, ठीक है। इसका आंसर सी वाला होगा, एक बटे तीन। और तुम्हें कक्षा सातवीं के जिस भी कला सब्जेक्ट का मतलब वर्कशीट चाहिए हमारे चैनल पे पूरे पूरे अपलोड हो चुके हैं, वहाँ जाके देख सकते हैं। या फिर कक्षा छठी या फिर आठवीं का भी चाहिए तो अपलोड हो चुके हैं, देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां है, पाँच, ये यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, का मान होगा, इतना स्पष्ट समझ में आया तो टू होगा, ठीक है। नहीं, यहाँ पे पाँच प्लस है, ठीक है। क्वेश्चन इस तरह है, फोटो खींचने में मिस्टेक हो गई है, पाँच प्लस माइनस थ्री इस तरह है, ठीक है। तो <clears throat> इसमें पाँच माइनस तीन होगा तो दो आंसर आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौवा है, एक फैक्ट्री पहले दिन तेईस हज़ार चार सौ उनसत्तर बल्ब बनाती है, दूसरे दिन इतने बल्ब बनाती है और तीसरे दिन इतने बल्ब बनाती है। तो तीन दिनों में कुल कितने बल्ब बनाएगी? मतलब तीनों को जोड़ना है और कुछ नहीं करना है, बस थोड़ी इस तरह लिख देना कि पहले दिन फैक्ट्री इतने बल्ब बनाती है, दूसरे दिन इतने बल्ब बनाती है और तीसरे दिन इतने बल्ब बनाती है, और तीनों को जोड़ देना है। यहाँ पे देख लिए तीनों को जोड़ दिया गया है तो इसका आंसर आया है। इतना पूरा लिखना है, ठीक है। आंसर यहाँ से लिखना है तुम्हें, यहाँ से लिखना है। तिरासी आठ सौ पिचासी है ना, मतलब तिरासी हज़ार आठ सौ पिचासी बल्ब बनाया है टोटल। यदि ज़्यादा नहीं तो तुम इतना भी लिख दोगे, इतना जोड़ कर दोगे तो नंबर मिल जाएंगे भाई, ये इतना लिख दोगे बहुत अच्छी बात है। क्वेश्चन नंबर दसवां है, जो अभाज्य गुणनखंड खंड द्वारा बारह और चौबीस का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। ये अठारह का पहले हमने निकाल दिया, फिर चौबीस का निकाल दिया। तुम चाहे तो दोनों को साथ में भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे महत्तम समापवर्तक में क्या होता है, जोड़ी बनानी होती है, ठीक है, जोड़ियाँ बनानी होती है। मतलब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ से यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, ठीक है, दो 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 बारह, तीन दूनी छः, इसका आंसर छः आएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां ग्यारहवा है, संख्या रेखा का प्रयोग करते हुए माइनस दो एवं छः का योग ज्ञात कीजिए। तो ये माइनस दो प्लस छः बराबर चार आएगा, क्योंकि प्लस में चार इसलिए आएगा क्योंकि बड़ी संख्या प्लस वाली है, ठीक है। बाकी प्लस माइनस माइनस होता है, मतलब घटेगा। तो फिर क्वेश्चन नंबर बारहवा जो है, ये रहा तुम्हारी स्क्रीन पे, आकृति ए बी सी डी दी, एक चित्र दिया हुआ है जिसका नाम है ए बी सी डी, ठीक है, जिसमें कुछ इस चित्र को ध्यानपूर्वक देखना है और फिर दिए गए सवालों के जवाब देना है। तो इसमें क्या है, पहला सवाल है छः छः रेखा खंडों के नाम, छह रेखा खंडों के नाम तो देख लीजिए, A C A B D C B D, मतलब इस तरह का ये देख ले, यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, छह नाम है। सेकंड, किन त्रिभुजों में एल बी उभयनिष्ठ है, जिनमें बी उभयनिष्ठ है तो दो है, ए बी सी और ए बी डी, ए बी सी और ए बी डी। यहाँ पे देखना दो चित्र, इसमें दो त्रिभुज बनेंगे, एक तो ये त्रिभुज बनेगा तो ए बी डी ये वाला हो गया, सेकंड जो त्रिभुज है पूरा बनेगा ए सी ए, मतलब ए सी बी या फिर ए बी सी ना, ठीक है, देख लेना, इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कमरे की लंबाई चार मीटर और चौड़ाई तीन मीटर पचास सेंटीमीटर है, कमरे के फर्श को ढकने के लिए कितने वर्ग मीटर गलीचे की आवश्यकता है? तो एक कमरे की लंबाई चार मीटर है, जहाँ कमरे कमरे की जो लंबाई है वो चार मीटर और चौड़ाई है जो तीन मीटर पचास सेंटीमीटर है। तो कमरे का क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करनी है, ठीक है। वर्ग मीटर गलीचे की आवश्यकता होगी, मतलब इसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो लंबाई गुणी चौड़ाई, इसमें मल्टीप्लाई करना है, कुछ नहीं करना है। तो ये देख लीजिए आप करा हुआ है चार इंटू तीन पॉइंट पाँच, तो आता है चौदह वर्ग मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। अच्छा यहाँ पे मिस्टेक हो गया है, क्वेश्चन आगे पीछे हो गया है, कोई बात नहीं। क्वेश्चन नंबर तेरहवा आप देख लेते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर तेरहवा है जो किसी घड़ी की घंटे वाली सुई यदि बारह से चलना प्रारंभ करे तो निम्नलिखित स्थितियों में कौन सा कोण बनाएगी, यदि वह आधा घूर्णन करे तो त्रिज्यीय कोण बनाइए, ठीक है। दूसरा है एक बटे चार घूर्णन कर समकोण बनाइए, मतलब बराबर कोण रहेगी जब पूरा घूम जाइए तो। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यदि पचास ग्राम शक्कर में एक गिलास शरबत बनता है तो एक किलोग्राम शक्कर में कितने गिलास शरबत बनेगा। एक तो ये क्वेश्चन पूछने वाले गलत पूछते हैं, वो तो पीने पीने के हिसाब से कोई ज़्यादा मीठा पीता है ना, तो यहाँ क्वेश्चन दिया उस हिसाब से अपन आंसर लिखेंगे। तो यदि यहाँ पे आंसर है इस तरह लिखोगे पूरे नंबर मिलेंगे। यदि एक गिलास शरबत पचास ग्राम का है, ठीक है,
अभी कै मिनट लागी?
तो यहाँ पे शक्कर एक किलो, मतलब इसका देखना है तो एक किलो शक्कर में एक हज़ार ग्राम होता है। तो सीधी सीधी बात है यार, डिवाइड मतलब भाग करना है, एक हज़ार में पचास का भाग दिए तो बीस गिलास, मतलब एक किलो शक्कर में बीस गिलास शरबत बनाई जा सकती है क्वेश्चन के हिसाब से। और नेक्स्ट क्वेश्चन है जो वीडियो बहुत लंबी हो रही है, बस वीडियो खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है तुम्हारे, किसी शाला के कक्षा सात के विद्यार्थी द्वारा पसंद किए जाने वाले फलों को सारणी में प्रदर्शित किया गया है। फल का नाम दिया हुआ है केला, संतरा, सेब, अमरूद है, ठीक है। वहीं पे विद्यार्थी संख्या दी हुई दी हुई कौन से विद्यार्थी कौन से फल पे कितने विद्यार्थी पसंद है। तो यहाँ पे करना क्या है, आरेख बनाना है, चित्र बनाना है, चित्र के जरिए समझाना है, ठीक है। तो ये रहा चित्र बना के लाए हैं तुम्हारे लिए। यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे है ना, सबसे पहले हम जीरो से अंक लिख लेते हैं, ठीक है। टोटल ज़्यादा से ज़्यादा दस बच्चे हैं, इसलिए सिर्फ दस तक ही लिखते हैं। यहाँ फलों के नाम केला, संतरा, सेब, आम। और बनी बात है, केले में कितने आठ आठ बच्चे पसंद करते हैं, संतरे में जितने बच्चे पसंद करते हैं, और इसमें सेब में दस, बस यही चित्र बनाना था, ठीक है दोस्तों। यदि तुम्हें कक्षा छठी, सातवीं, आठवीं का किसी भी सब्जेक्ट का वर्कशीट चाहिए तो हमारे चैनल में डल चुका है, वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।